ओके स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो के अंदर हमने बात की थी कि किस तरह से माइक्रोस्पोर का निर्माण होता है, यानी कि परागकणों का निर्माण होता है। माइक्रोस्पोर मदर सेल यानी कि एमएमसी जो कि आर्किस्पोरियल सेल्स के डेवलपमेंट से बनती है। माइक्रोस्पोर मदर सेल ये मियोसिस के थ्रू क्या बनाती है, फोर माइक्रोस्पोर बनाती है, चार लघु बीजाणुओं का निर्माण करती है। ये चार लघु बीजाणु माइक्रोस्पोर जो है वो किस फॉर्म में अरेंज होते हैं, टेट्राड फॉर्म में अरेंज होते हैं, यानी कि जो चारों माइक्रोस्पोर है ये एक साथ एक स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसको क्या कहते हैं, टेट्राड, यानी कि चतुष्क कहा जाता है। अब इन टेट्राड की स्ट्रक्चर क्या थी वो हमने लास्ट वीडियो के अंदर एक एक करके देखा था, जैसे कि टेट्राहेड्रल, बाइलेटरल, आइसोबाइलेटरल, या कह सकते हैं कि डीकॉसेट, लीनियर, टी शेप्ड। तो टोटल फाइव टाइप के जो टेट्राड थे वो हमने लास्ट वीडियो के अंदर देख लिए थे। यहाँ हम बात कर रहे हैं male gametophyte and structure of pollen grain, यानी कि जो नर युग्मकोद्भिद है तो उसकी हम बात करते हैं। Male Gametophyte एक्चुअल में होता क्या है। देखिए, माइक्रोस्पोरेंजियम लघु बीजाणुधानी, यानी कि जो एंथर के अंदर ये जो माइक्रोस्पोरेंजियम बनती है जिसके अंदर माइक्रोस्पोर का डेवलपमेंट होता है, ये जो माइक्रोस्पोर है ये कह सकते हैं जो Male Gametophyte है उसकी फर्स्ट सेल होती है, यानी कि first cell of male gametophyte is microspore. जो लघु बीजाणु है ये नर युग्मकोद्भिद की प्रथम कोशिका होती है। ये जो चारों लघु बीजाणु हैं ये कौन सी कंडीशन के अंदर होते हैं, हैप्लॉइड कंडीशन के अंदर होते हैं, अगुणित अवस्था के अंदर पाए जाते हैं। यानी कि चार हैप्लॉइड माइक्रोस्पोर्स का जो है वो क्या होता है, डेवलपमेंट होता है एमएमसी से, माइक्रोस्पोर मदर सेल से। अब ये जो माइक्रोस्पोर बने हैं ये आगे जाकर के क्या बनाएंगे, नर युग्मकोद्भिद यानी कि Male Gametophyte बनाएंगे। और ये Male Gametophyte किस में बदल जाएंगे, Pollen Grain के अंदर। है Pollen Grain ही, माइक्रोस्पोर जो है वही Pollen Grain है, लेकिन कुछ कह सकते हैं कि स्ट्रक्चरल चेंजेज होते हैं, संरचनात्मक परिवर्तन होते हैं, जिससे वो Pollen Grains के अंदर क्या हो जाते हैं, डेवलप्ड हो जाते हैं। तो देखते हैं माइक्रोस्पोर से जो है वो किस तरह से, अ, Male Gametophyte का डेवलपमेंट होता है। Microspore is first cell of male gametophyte, यानी कि नर युग्मकोद्भिद की प्रथम कोशिका होती है, ये हमेशा ध्यान रखना। और ये कौन सी कंडीशन के अंदर होती है, हैप्लॉइड कंडीशन के अंदर होती है, अगुणित अवस्था के अंदर पाई जाती है। तो ये जो माइक्रोस्पोर है ये क्या होते हैं, अलग हो जाते हैं। हमने बात की थी ये टेट्राड फॉर्म में अरेंज होते हैं, ये चारों टेट्राड फॉर्म में और बीच में ये कैलोजन की पट्टियां पाई जाती है, कैलोजन बैंड प्रेजेंट होते हैं। और जो टेपिटम लेयर होती है, पोषोतक की जो परत होती है, उसके द्वारा एक कैलेज एंजाइम जो है वो सिक्रेट होता है और वो कैलेज एंजाइम क्या करता है, इस कैलोजन स्ट्रिप को क्या कर देता है, डिसॉल्व कर देता है। और इससे ये जो टेट्राड फॉर्म में अरेंज होते हैं माइक्रोस्पोर, ये क्या हो जाते हैं, अलग-अलग हो जाते हैं और चारों जो है वो अलग-अलग माइक्रोस्पोर के अंदर क्या हो जाएंगे, डेवलप्ड हो जाएंगे। अब ये जो चार माइक्रोस्पोर है इनके अंदर क्या होगा, जर्मिनेशन होगा और पॉलन ट्यूब बनेगी, पॉलन ट्यूब बनती है और जर्मिनेशन होता है। तो ऐसे माइक्रोस्पोर जिसके अंदर पॉलन ट्यूब हो और मेल गैमेट यानी कि नर युग्मक उपस्थित होते हैं, उसे क्या कहा जाता है, Male Gametophyte कहा जाता है। यानी जिसके अंदर जर्मिनेशन की कैपेसिटी प्रेजेंट हो और मेल गैमेट प्रेजेंट हो, नर युग्मक उपस्थित हो। देखो युग्मक और युग्मकोद्भिद दोनों में अंतर है। एक ऐसी कोशिका जहां पर नर युग्मक उपस्थित होते हैं उसे नर युग्मकोद्भिद या Male Gametophyte कहा जाता है। तो ये सारा प्रोसेस कहाँ पर होता है, माइक्रोस्पोरेंजियम के अंदर, लघु बीजाणुधानी के अंदर होता है। चारों चतुष्क से अलग हो जाएंगे और उसके बाद में ये बन जाएंगे आपके क्या, माइक्रो Male Gametophyte के अंदर जो है डेवलप्ड हो जाते हैं। और इस पूरे प्रोसेस को क्या कहा जाता है, मेल गैमेटोजेनेसिस कहा जाता है। अब मेल गैमेटोजेनेसिस यानी कि युग्मक जनन की प्रक्रिया किस प्रकार से होती है, देखिए ये जो एक सिंगल माइक्रोस्पोर है, लघु बीजाणु है, इस लघु बीजाणु के अंदर एक माइटोसिस डिवीजन होगा, यानी कि समसूत्री विभाजन होता है, सूत्री विभाजन होता है, माइटोसिस डिवीजन होगा। और इस माइटोसिस डिवीजन के थ्रू इस एक सिंगल माइक्रोस्पोर के अंदर, एकल माइक्रोस्पोर के अंदर क्या बनेंगे, दो केंद्रक बनेंगे, यानी कि दो न्यूक्लियस का निर्माण होता है। एक लार्ज बनेगा, बड़ा केंद्रक बनेगा, एक छोटा केंद्रक बनता है। जो बड़ा केंद्रक बनता है उसे कहा जाता है वेजिटेटिव न्यूक्लियस, यानी कि कायिक केंद्रक कहा जाता है। और जो सेकंड स्मॉल साइज का जो न्यूक्लियस बनता है उसे कहा जाता है, फर्स्ट हो गया वेजिटेटिव न्यूक्लियस, और जो सेकंड बनता है उसको कहा जाता है जर्म न्यूक्लियस।
यानी कि कायिक केंद्रक और जनन केंद्रक, ये दो केंद्रक का निर्माण हो जाता है। ठीक है, तो ये माइक्रोस्पोर के अंदर होगा माइटोसिस डिवीजन के थ्रू, सूत्री विभाजन के द्वारा दो केंद्रक बनेंगे और बाद में इन दोनों केंद्रकों के बीच में कोशिका भित्ति का निर्माण हो जाने से दो कोशिकाएं बन जाती है। पहले दो केंद्रक बनेंगे, दो केंद्रक के बाद में दोनों केंद्रकों के बीच में एक पट्टिका बन जाती है, या कह सकते हैं कि सेल वॉल बन जाएगी। और जैसे ही सेल वॉल बन जाएगी उसके बाद में दो सेल्स सेपरेट हो जाती है, एक तो बन जाएगी आपके वेजिटेटिव सेल्स यानी कि कायिक कोशिका और दूसरी बन जाएगी आपके जनन कोशिका। और ये जो जनन कोशिका होती है, ये जनन कोशिका डिवाइड होकर के आगे जाकर के क्या बनाएगी, नर युग्मक यानी कि मेल गैमेट का निर्माण कर लेती है। इसीलिए इसको जनन केंद्रक या जनन कोशिका कहा जाता है, जो कि नर युग्मकों का निर्माण करती है। और इसी से ही पराग नलिका का निर्माण होता है, जो कि क्या करती है, पॉलिनेशन के बाद में जो है वो फर्टिलाइजेशन में हेल्प करेगी, यानी कि जो मेल गैमेट बनते हैं उनको कह सकते हैं कि फर्टिलाइज होने में या कह सकते हैं फर्टिलाइजेशन साइट तक पहुंचाने में जो है वो हेल्प करती है। तो पॉलन ट्यूब और पराग नलिका और अंकुरित नर युग्मक के साथ में या अंकुरित नर युग्मकोद्भिद की संरचना जो होती है उसी को हम नर युग्मकोद्भिद या Male Gametophyte कहते हैं। इसी के साथ हम आगे देखते हैं Structure Of Pollen Grain. देखिए अब ये जो माइक्रोस्पोर है वो अलग हो गया, इसके अंदर दो कोशिकाएं बन गई, एक तो कायिक कोशिका बन गई। अब ये जो कायिक कोशिका है वो कह सकते हैं कि, अ, पॉलिनेशन से पहले भी बन सकती है और बाद में भी बन सकती है, यानी कि जो माइक्रोस्पोर के अंदर जो न्यूक्लियस का डिवीज़न होता है वो पॉलिनेशन से पहले भी हो सकता है और आफ्टर पॉलिनेशन भी हो सकता है। तो वो कह सकते हैं कि बाद में और पहले दोनों कभी भी हो सकता है। हमें बात करनी है Structure Of Pollen Grain की। तो जो ये माइक्रोस्पोर बने थे, ये माइक्रोस्पोर ही किसमें डेवलप्ड होते हैं, Pollen Grain के अंदर या पराग कणों के अंदर क्या होते हैं, डेवलप्ड होते हैं। Pollen Grain के अंदर जो है वो डेवलप्ड हो जाते हैं। तो ये जो लघु बीजाणु बनते हैं जिसके अंदर कायिक कोशिका और जनन कोशिका दोनों उपस्थित होती है, इस माइक्रोस्पोर के आउटर में टू लेयर्स प्रेजेंट होती है। फर्स्ट जो लेयर बनती है या जो फर्स्ट कोट बनता है उसको तो कहते हैं एक्साइन, यानी कि बाह्य चोल कहा जाता है।
और जो सेकंड बनता है उसको कहा जाता है इंटाइन, यानी कि अंतःचोल। देखिए ये जो माइक्रोस्पोर है ये कैसी संरचना है, यूनिसेलुलर है, ठीक है। और कैसे होंगे, हैप्लॉइड कंडीशन के अंदर होंगे। इनके अंदर जो साइटोप्लाज्म है वो थोड़ा डेंस हो जाता है। जो माइक्रोस्पोर है इसके अंदर जब साइटोप्लाज्म डेंस हो जाएगा, न्यूक्लियस क्लियर दिखाई देना शुरू हो जाएगा, तब वो Pollen Grain के अंदर डेवलप्ड हो जाते हैं। और जो Pollen Grain बनते हैं उसके अंदर टू लेयर्स यानी कि बाहर दो आवरण पाए जाते हैं, एक तो बनेगा एक्साइन और सेकंड बनेगा इंटाइन, यानी कि बाह्य चोल और अंतःचोल। दोनों के अंदर देखते हैं क्या डिफरेंस है। जो बाह्य चोल है ये कैसा होता है, थिक होता है, यानी कि मोटा होगा। जो Pollen Grain बनते हैं माइक्रोस्पोर से Pollen Grain का डेवलपमेंट होता है, तो इसके आउटर में जो लेयर्स प्रेजेंट होती है इसमें से जो आउटर लेयर है वो कैसी होती है, थिक होगी, काफ़ी मोटी होती है, और कह सकते हैं कि रफ सरफेस होती है, खुरदरी होती है, और ये कह सकते हैं कि ऑर्नामेंटेड होती है, अलंकृत संरचना पाई जाती है। ऑर्नामेंटेड का क्या मतलब हुआ, देखिए जो बाहरी लेयर है वो ऑर्नामेंटेड कह सकते हैं कि उसके अंदर कुछ कांटेदार संरचनाएं पाई जा सकती है, या कह सकते हैं कि लीनियर स्ट्रक्चर हो सकती है, धारीदार संरचनाएं पाई जा सकती है। जैसे कि आप देखेंगे, मान लो कि ये गोलाकार परागकण है, इसके आउटर में ये इस तरह से जो है वो एक लेयर प्रेजेंट हो सकती है, तो इसीलिए इसको ऑर्नामेंटेड लेयर कहा जाता है, अलंकृत होती है। तो ये काफ़ी मोटी, खुरदरी और अलंकृत होती है। और जो इंटाइन लेयर है, जो इसके आप अंदर की ओर देख रहे हैं, ये कह सकते हैं कि, अ, बहुत ज़्यादा थिक, पतली हो सकती है, सॉरी थिन होगी, पतली होगी, और कह सकते हैं कि, अ, एकदम सॉफ्ट, सॉफ्ट लेयर होती है, मुलायम होती है, ठीक है। तो ये दो परतें बनती है, एक तो बनेगी एक्साइन और सेकंड बनेगी इंटाइन। देखिए जो इंटाइन लेयर है, जो इंटाइन लेयर होती है वो तो बनी होती है किससे, पेक्टोसेल्यूलोज से। जो इंटाइन लेयर होती है यानी कि जो अंदर की परत है वो बनती है पेक्टोसेल्यूलोज, और जो एक्साइन लेयर होती है इस एक्साइन लेयर के आउटर में जो है वो स्पोरोपोलेनिन का क्या हो सकता है, आ, कह सकते हैं कि जमा हो जाता है।
स्पोरोपोलेनिन का क्या होता है, जमाव होता है। ये जो स्पोरोपोलेनिन है ये कह सकते हैं कि इजीली डिसॉल्व नहीं होता है, यानी कि इसका जैविक और भौतिक विधियों के द्वारा आसानी से अपघटन नहीं होता है। ये जो इसकी आउटर लेयर है, एक्साइन लेयर, इसके ऊपर स्पोरोपोलेनिन का क्या होता है, जमा हो जाता है। स्पोरोपोलेनिन जमा होने से जो Pollen Grain है उसकी कह सकते हैं कि जो एज है वो बढ़ जाती है, यानी कि इसकी जो उम्र है, अंकुरण क्षमता कह सकते हैं कि, अ, इम्यूनिटी पावर, प्रतिरोधक क्षमता जो है वो बढ़ जाती है, यानी कि इसको आप लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं Pollen Grain को, या काफ़ी टाइम तक जैसे कि हवा के अंदर भी परागकण रह जाते हैं या किसी दूसरी जगह पर भी रह जाते हैं तो वो नष्ट नहीं हो पाते हैं। तो ये जो स्पोरोपोलेनिन है ये इसको क्या करती है, सुरक्षा प्रदान करने का काम करती है। तो दो लेयर बनी है, एक एक्साइन बनेगी और दूसरी क्या बनेगी, इंटाइन बनती है। फिर देखिए जो एक्साइन लेयर है, इस एक्साइन लेयर के अंदर तो कह सकते हैं कि पोर्स प्रेजेंट होते हैं, यानी कि छिद्र पाए जाते हैं, और वो छिद्र क्या काम करते हैं, वो पॉलन ट्यूब जर्मिनेशन में हेल्प करते हैं, यानी कि उन्हीं छिद्रों के स्थान से क्या बनते हैं, पॉलन ट्यूब बनती है। अब कह सकते हैं कि जो डाइकोट प्लांट्स होते हैं, द्विबीजपत्री पादप होते हैं, उनमें तो थ्री जर्म पोर प्रेजेंट होते हैं। डाइकोट प्लांट के अंदर थ्री जर्म पोर प्रेजेंट होते हैं। द्विबीजपत्री पादपों के अंदर तीन जनन छिद्र पाए जाते हैं, जबकि जो मोनोकोट प्लांट होते हैं, मोनोकोट प्लांट के अंदर सिंगल जर्म पोर ही प्रेजेंट होता है। तो मैक्सिमम थ्री जर्म पोर प्रेजेंट होंगे और मिनिमम वन जर्म पोर जो है वो प्रेजेंट होता है। और इस जर्म पोर से ही क्या बनेगी, पॉलन ट्यूब जर्मिनेट होती है, पराग नलिका का जो है वो निर्माण होता है। तो ये जर्म पोर प्रेजेंट होते हैं। एक स्पेशल बात करें कि ये जो स्पोरोपोलेनिन का जो कोटेड होता है, ऐसे Pollen Grain या ऐसे प्लांट जिनके अंदर पॉलिनेशन किसके थ्रू होता है, बाय इंसेक्ट, इंसेक्ट के थ्रू जब पॉलिनेशन होता है तो ऐसे Pollen Grain के आउटर पर कह सकते हैं कि एक ऑयली सरफेस प्रेजेंट होती है, एक तेलीय परत उपस्थित होती है, जो कि कह सकते हैं उसे पॉलन किट कह सकते हैं।
ये पाई जाती है। कौन से प्लांट में? जिनमें इंसेक्ट के थ्रू जो है वो पॉलिनेशन होता है, यानी कि जिन पादपों में कीटों के द्वारा परागण होता है उन पादपों के अंदर जो पराग कण बनते हैं उन पराग कणों की बाह्य सतह पर यहाँ पर जो ये, अ, एक्साइन लेयर है, इस एक्साइन लेयर पर जो है वो एक ऑयली लेयर, तैलीय परत जो है वो पाई जाती है और उस तैलीय परत को क्या कहा जाता है? पॉलन किट कहा जाता है। क्वेश्चन भी आ चुका है एग्जाम के अंदर, पॉलन किट क्या है? तो जो एंटेमोफिली प्लांट होते हैं जिनके अंदर इंसेक्ट के थ्रू पॉलिनेशन होता है उनके अंदर जो है वो एक तैलीय परत पाई जाती है जिसे पॉलन किट कहा जाता है। क्या काम है इस पॉलन किट का? ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है पॉलिनेशन के अंदर। देखिए जो ये ऑयली लेयर होती है, इस ऑयली लेयर की जो स्मेल होती है वो इंसेक्ट को अपनी ओर अट्रैक्ट करने का काम करती है। सेकंड, जो ऑयली लेयर होती है उसका कलर जो है वो भी इंसेक्ट को अपनी ओर अट्रैक्ट करने का काम करेगा। तो सबसे पहली बात हो गई कि ये इंसेक्ट को अपनी ओर अट्रैक्ट करने का काम करती है, इंसेक्ट को अपनी ओर अट्रैक्ट करने का काम करेगी। इससे क्या होगा, कीट जो है वो फूलों की ओर आकर्षित होते हैं और जो है वो उनकी सतह के साथ चिपकने का भी काम करती है। तो सेकंड काम भी क्या हो जाएगा, ये जो ऑयली लेयर है ये पराग कणों को कीटों के शरीर से चिपकने में भी सहायता करती है। जैसे ही इंसेक्ट उस फ्लावर के ऊपर बैठेगा तो इसकी ऑयली लेयर के कारण जो होते हैं वो पराग कण जो है वो उस इंसेक्ट की सरफेस के ऊपर क्या हो जाते हैं, अटैच हो जाते हैं। और जैसे ही वो इंसेक्ट नेक्स्ट किसी अदर फ्लावर के ऊपर जा करके जब बैठेगा तो उससे जो है वो पॉलिनेशन में हेल्प मिलेगी। और थर्ड, ये जो पॉलन किट है ये यूवी रेज से क्या करता है, पॉलन, Pollen Grains को क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। यूवी लाइट से जो है, जो अल्ट्रावायलेट पराबैंगनी किरणें होती है, उन पराबैंगनी किरणों से जो है वो, अ, परागकणों की सुरक्षा करने का काम करती है। तो ये तो हो गई आपके किसकी बात, पॉलन किट। फिर हो गई आपके एक्साइन और इंटाइन की बात। अब बात करें, अब ये परागकण है कहाँ पर, माइक्रोस्पोरेंजियम के अंदर है, लघु बीजाणुधानी के अंदर है। देखिए ये लघु बीजाणुधानी, लघु बीजाणुधानी के अंदर ही जो है वो माइक्रोस्पोर Pollen Grain के अंदर डेवलप्ड हो जाते हैं। तो देखिए इसकी जो इंटरनल लेयर है, यानी कि जो इनर मोस्ट लेयर है वो कौन सी है, टेपिटम।
जो इनर मोस्ट लेयर होती है किसकी, माइक्रोस्पोरेंजियम की, वो किस, क्या है, टेपिटम। और इस टेपिटम के थ्रू एक प्रोटीन का सिक्रेशन होता है, यानी कि ये एक प्रोटीन सिक्रेट करती है। और ये जो प्रोटीन होती है वो इसकी रफ सरफेस के अंदर बीच-बीच में जो कह सकते हैं कि ग्रूव्स बने होते हैं, गड्ढे बने हुए होते हैं, या कह सकते हैं कि जो ब्लैंक स्पेस होते हैं उनके अंदर ये प्रोटीन क्या हो जाता है, भर जाता है। यानी कि जो टेपिटम के थ्रू जो प्रोटीन सिक्रेट होता है वो इन एक्साइन के अंदर जो ब्लैंक स्पेस बने होते हैं, जो ग्रुप्स बने होते हैं, उनके अंदर क्या हो जाता है, भर जाता है। और जैसे ही ये Pollen Grain ह्यूमिडिटी के कांटेक्ट में आते हैं, नमी के संपर्क में आते हैं, तो इससे क्या होगा, ये जो प्रोटीन है वो क्या करेगी, उस ह्यूमिडिटी के साथ, नमी के साथ क्रिया करती है और ह्यूमंस के अंदर जो है वो एलर्जी जनरेट करने का काम करती है, यानी कि एलर्जी उत्पन्न करती है मानव के अंदर। जैसे कि कुछ मनुष्यों को जो है वो फूल सूंघने पर एलर्जी उत्पन्न हो जाती है, तो किसके कारण होती है, वो इन परागकणों की सतह पर पाई जाने वाली प्रोटीन के कारण होती है। तो बहुत सारे ऐसी डिजीज़ भी जनरेट करती है, जैसे कि एलर्जी है, अस्थमा है, तो ये सारी प्रॉब्लम्स प्रोटीन के कारण भी हो सकती है। दूसरी बात, ये जो प्रोटीन पाई जाती है, ये जो प्रोटीन है वो पॉलन पिस्टन इंटरेक्शन में भी क्या करती है, हेल्प करती है। पॉलन पिस्टल इंटरेक्शन यानी कि पराग स्त्री केसर अंतःक्रिया, पॉलन पिस्टल इंटरेक्शन में भी क्या करती है, हेल्प करती है। अब ये समझिए पॉलन पिस्टल इंटरेक्शन क्या होती है। देखिए ये जो पराग कण है ये एक ऐसी पिस्टल के ऊपर, यानी कि जो स्त्री केसर होता है, फीमेल पार्ट्स जो होता है फ्लावर का, उसके ऊपर जाएंगे। लेकिन अगर वो फीमेल पार्ट कह सकते हैं कि, अ, फर्टाइल भी नहीं है, तो वो जो Pollen Grain उसके ऊपर जाकर के अटैच होंगे वो किसी तरह की कोई भी कह सकते हैं कि एक्टिविटी नहीं करेंगे, उनमें पॉलन ट्यूब जर्मिनेट भी नहीं होगी। तो इससे क्या होगा, पॉलिनेशन नहीं होगा, पॉलिनेशन फेल हो जाएगा, फर्टिलाइजेशन फेल हो जाएगा, और इससे जो है वो, अ, कह सकते हैं कि आगे का जो डेवलपमेंट है वो नहीं हो पाएगा। तो ये जो प्रोटीन पाई जाती है इस, अ, एक्साइन लेयर के ऊपर जो प्रोटीन प्रेजेंट है, ये पॉलन पिस्टल इंटरेक्शन में हेल्प करती है, यानी कि Pollen Grain को ऐसी पिस्टल को आइडेंटिफाई करने में जो फर्टाइल है, फर्टाइल पिस्टल को जो है वो आइडेंटिफाई करने में हेल्प करती है, निषेच्य वर्तिकाग्र को पहचानने में सहायता करती है, जिससे ये परागकण उसी वर्तिकाग्र पर जाकर के पहुंचते हैं जो निषेचन के योग्य हो, या कह सकते हैं कि उनमें फर्टाइल कैपेसिटी प्रेजेंट होती है, उर्वर क्षमता जो है वो पाई जाती है।
तो ये आपके स्ट्रक्चर हो गई किसकी? Pollen Grain की। और ये Pollen Grain जो है वो क्या बनाते हैं? मेल गैमेट बनाते हैं। मतलब मेल गैमेट जो है वो इसी पॉलन के अंदर क्या होंगे? बनेंगे। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे डेवलपमेंट ऑफ मेल गैमेट्स, यानी कि नर युग्मकों का विकास किस तरह से होता है, तो हम वो नेक्स्ट वीडियो के अंदर बात करते हैं।